नमस्कार, मैं हूँ आपके सकनीत्यम मंत्र यंतंत्रवास्तु के विशेश कास्क्रिम के साथ हर्याले तीज पर अपने पती की लंबी आयो के लिए सुहागीन महिलाएं हर्याले तीज का निर्जला ब्रत रखती है यहां ब्रत बहुत कठिन होता है च्योंकि इसमें जल, अन और फल आदी कुछ भी खाना वर्जित होता है इस ब्रत को करने के लिए महिलाओं को काफी कठिन परिश्रम भी करना पड़ता है अगर आप ब्रत करते हैं परिश्रम करते हैं लेकिन आपसे अगर कोई गलती हो जाती है तो इस ब्रत का पूरा फल आपको प्राप नहीं होता है हर्याले तीज के दीन आपको कुछ ऐसी चीज है जो बिलकुल भी नहीं करना चाहिए क्या करना है ये ज़्यादा महत्पुन है क्या नहीं करना है ये उससे भी ज़्यादा महत्पुन है चुकि मेहनत के बाबनुत भी अगर आप पूजा करते हैं एक गलती हो जाती है तो पूजा का पुनफल आपको प्राप्त नहीं होता है तो बने रहे हैं हमारे साथ हम आपको पताएंगे क्या चीज आपको अबस करना है और क्या चीज हरजाली तीज पर आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। धार्मिक मनता के नुसार इस दीन भगवान शीब और माता परवती का पूर्णर मिलने हुआ था। पहनना चाहिए हरे रंग की चूरियां को पती की लंबी उम्र, सिहत और खुसी उल्लास का परतिक मना जाता है। इस दीन हरजाली तीज के दीन सोहागिन महला को हरे रंग की चूरियां निशी तूर्प से पहनना चाहिए। दूसरी चीज है, हरजाली तीज पर मायके से आई चीजों का उप्योग करने की प्रंपरा है। इस दीन हरजाली तीज ब्रत के दीन माता पिता अपनी विवाहित बेटी को सारी सुरा सिंगार का समान मिठाई फल आदी भेजते हैं। को चाहिए कि हर्जाले 30 का ब्रत के दिन पूजा के समय अपने मैं के से आई समान का उप्योग अवस्य करना चाहिए अगर आप यह नहीं करते हैं तो आपका पूजा सफल नहीं होगा पूजा का पुण्फल आपको प्राप नहीं होगा इसका भी आप ध्यान रखें तीसरी च कथा है उस कथा को नहीं सुनते हैं अगर आप ब्रत कथा नहीं सुनते हैं तो पूजा का फल आपको प्राप्त नहीं होगा इसलिए जो हरजाले तीज का ब्रत कथा है इससे आपको सुनना ही सुनना है तभी आपका पूजा पुन होगा चोथी चीज है हरजाले तीज के दिन म माता परबती से जुरी गीत और कथाओं को गाना पढ़ना या सुनना चाहिए इससे माता आती प्रसन होती है अगर आपको कोई गीत आती है कोई कथा आती है तो आप इसे पढ़े सुने और सुनाए इससे भी आपको फल की प्राप्ति होगी तो मैंने आपको बताई कि हरजाल थीज्ड के दिन आपको क्या नहीं करना चाहिए सबसे पाखली जीज आपको नहीं करना है है ति आधि के देन किशी का आप मा Hang नहीं करना है कभी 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 घर में किसी करना है अब realidade पर बुजब कर ना करें कि ca. अ प्मान ऑफ मिल्कुल बिना करें दूसरी चीज बरत के दीन आपको लडाई-ज़्ग्रे से भी बशना चाहिए मन में किसी दूसरे के पड़ी किसी बीतरह की नाकतम4 तुरभाव न आ swoją तभी आपका ब्रत पूर्ण होता है, तभी आपकी पूजा सफल होती है, घर में चाहे कुछ भी हो जाए, किसी से आप लडाई जगरे इस दिन बिल्कूल भी ना करे, खास करके जो महलाएं ब्रत रख रही है, उसको तो खास रशी इस बात का ध्यान रखना चाहिए, तीसरी चीज है, हरिजाले तीज के दिन अपने जीवन साथी से कोई बात आपको छुपाना नहीं चाहिए, और नहीं आपको जूट बोलना चाहिए, कहा जाता है कि ऐसा करने पर पती के उपर दुख के बादल मंडराने लगते हैं, इसलिए इस दिन आप खास ख्यार लखें इसका चोथी चीज है, हरिजाले तीज ब्रत में काले और सफेद कपरे बिल्कुल भी आपको नहीं पहना चाहिए, इससे जीवन में असुब होने के असंका बनी रहती है, इसलिए आप इसका ध्यान रखें कि काले कपरे का पर्योग ना करें, आप लाल और पीले कपरे का होगा अगर आप कर सकते हैं, कोई बीमार है तो वो आप निजला नहीं भी रखें तो कोई बात नहीं है, जो कर सकते हैं तो आपको निजला ब्रत ही रखना चाहिए, नहीं तो आपको ब्रत का पूरा प्राप्त नहीं होगा, तो आज मैंने आपको बताए कि आपको हरिजाल महिने की तिर्तिया तिथी को मनाई जाती है तिर्तिया तिथी का प्रारंब होगा 31 दुलाई 3 बज़ से ये प्रारंब हो जाएगी और इसकी समापती होगी एक अगस्त को सुबह 4 बज करके अठ एसी बीच में आपको पूजा पारंद feminine सब पुछ करना है सारे चीजूँ के आपको जो भी पूजा करनेया ये पूजा इसी बीच में आपको कर लेनी है तो आज मैंच आपको बताइए कि 2030 के दिन आपको क्या खास करना है और क्या बिल्कुल नहीं करना है इन चीजों से अगर इस चीज को ध्यान में रखकर के आप पूजा करेंगे तो निस्टीत रूप से आपका पूजा सफल होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो कि पैसे लाइक करें सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों सगे सबंदों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इन चीजों का ज्यान रखकर के अगर पूजा करते हैं तो उसके जीवन में माता पारवती और भगवान शीव का आशिरवाद मिलता है और जीवन बहुत अच्छा चलता है आज के लिए बसेतना ही धन्यवाद